नमस्ते फ्रेंड्स, मैं हूं पूनम, स्वागत है मेरे चैनल में। आज आपके साथ बहुत ही यूज़फुल टिप्स शेयर करूंगी। उम्मीद करती हूँ सारी टिप बहुत ही यूज़फुल लगे और आपको अच्छे से समझ में भी आए।
आज के वीडियो में ज्ञान का भंडार है। अगर आपने इसको ध्यान से देखा तो वो आपके ढेर सारे बिगड़े हुए काम बनेंगे एकदम फ्री में, आपको मार्केट से कुछ भी नहीं लाना। तो ये वीडियो बिल्कुल भी स्किप ना करें और बहुत ही ध्यान से देखें। तो चलिए आज की टिप स्टार्ट करने से पहले आपसे एक निवेदन है कि आप ये वीडियो किस सिटी से देख रहे हैं, अपने सिटी का नाम ज़रूर मेंशन करें जिससे कि मैं आपको धन्यवाद कर सकूं। और आज का thank you जाता है संगीता रामचंदानी जी को अहमदाबाद से, रेणु शर्मा जी को गोरखपुर से, मोहम्मद उस्मान जी को जसपुर से, मीरा त्रिपाठी जी को कानपुर से, अमरजीत कौर जी को कोलकाता से, संतोष जी को कानपुर से, आभा जी को ऋषिकेश से, जावेरी जी को कच्छ से, उमा झा जी को दरभंगा से और प्रेम खुराना जी को यूएसए से। आप सबको मैं भारत की धरती से प्रणाम करती हूँ। आपने मुझे बहुत ज़्यादा प्यार दिया, इसके लिए आप सबको सच में जितना धन्यवाद दूँ उतना कम है। तो आज की हमारी पहली टिप है बहुत ही खास, और अगर आपने ये पूरी टिप देख ली ना तो सच में आप इसको अपने घर में ज़रूर इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि ये टिप है ही इतनी खास। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है नेल पेंट और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा फर्श पे नेल पेंट लगा दिया है। यहाँ पे तो मैंने जानबूझ के लगाया है, लेकिन हमारे घर में कई बार अनजाने में या फिर बच्चे छोटे होते हैं उनसे नेल पेंट गिर जाती है। कभी-कभी तो बड़े ही ऐसे कैप खोल के रख देते हैं तो नेल पेंट फैल जाती है। अब हम नेल पेंट कैसे छुटाएं? कई बार होता है कि नेल पेंट रिमूवर घर में होता ही नहीं है। अब नेल पेंट छुटाने के लिए बड़ी माथा पच्ची करनी पड़ती है, फिर भी ये अच्छे से छूटती नहीं। तो देखिए मैंने यहाँ पे थोड़ी सी नेल पेंट लगाई है, अच्छे से ड्राई हो गई है, देखिए हाथ में नहीं लग रही। तो मैंने यहाँ पे लिया है केवल एक छोटी चम्मच चीनी। अगर बड़ा चम्मच है तो केवल आधा चम्मच लें, चुटकी से अगर डाल रहे हैं तो तीन से चार चुटकी ही डालें, इससे ज़्यादा नहीं डालना। और नेल पेंट डालने के बाद बस आपको हल्के हल्के हाथों से नेल पेंट की जगह मसाज देनी है, हल्का हल्का रगड़ना है। अब आप देख रहे होंगे कि मैंने थोड़ा सा ही रब किया और तुरंत ये नेल पेंट छूटने लग गई। ये देखिए, आप सच में अगर थिनर से भी छुटाएंगे ना तो एक तरफ से हटके दूसरी तरफ कलर लग जाता है, लेकिन अगर आप ये छोटी सी टिप अपनाएंगे ना तो सेकेंडों में नेल पेंट तो रिमूव हो ही जाएगी, साथ ही साथ कोई भी दाग नहीं रहेगा। कई बार ऐसा होता है कि हमारे घर में कोई ना कोई ऐसी चीज़ गिर जाती है जिसको छुटाना बड़ा मुश्किल हो जाता है। ये देखिए सेकेंडों में छूट गई, बिल्कुल मेहनत नहीं, एकदम इंस्टेंट फटाफट हमने ये अपना नेल पेंट रिमूव कर लिया। अब आप देख सकते हैं कहीं पता भी नहीं चल रही है कि यहाँ पे हमने नेल पेंट गिराई थी, और ये देखिए पूरी नेल पेंट चीनी में आ गई। तो होप करती हूँ ये टिप बहुत ज़्यादा यूज़फुल लगी हो और आप सबको पसंद आई हो। अब चलते हैं एक बहुत ही खास ब्यूटी टिप की तरफ। अगर आपने इसका इस्तेमाल किया तो आप सच में चमक जाएंगे, यकीन मानिए इतना इंस्टेंट रिजल्ट मिलेगा कि आप अगर पार्लर से भी फेशियल करा के आएंगे ना तब भी इतना नहीं ग्लो आएगा। बस आपको एक छोटी सी टिप अपनानी है। यहाँ पे मैंने लिया है ग्रीसलिन की बोतल, बड़ी आसानी से और बहुत सस्ते दामों में ये मेडिकल स्टोर में मिल जाती है, पंसारी की शॉप में भी मिल जाती है। तो आप सबसे पहले इतनी बड़ी बोतल ना लाएं, इसका छोटा पीस लेके आएँ दस से पंद्रह रुपये का। तो यहाँ पे मैंने ग्रीसलिन की बोतल ली है। अब हमको इसमें कुछ भी मिक्स नहीं करना, कुछ भी ऐड नहीं करना, आपको ये ग्रीसलिन केवल एक ड्रॉप अपने हाथों में रखनी है, थोड़ा सा हाथों को रब करना है जिससे कि हाथ गर्म होंगे और ग्रीसलिन भी वार्म होगी। अब आपको अपने फेस को क्लीन करना है और अपने फेस पे इसको अप्लाई कर लेना है। ग्रीसलिन लगाने के कितने फ़ायदे हैं अभी मैं आपको बता रही हूँ, आप सुन के ही चौंक जाएंगे। अगर आप रोज़ एक बार अपने चेहरे को क्लीन करके ग्रीसलिन अप्लाई करते हैं तो आपके कील मुहासे जड़ से ख़त्म हो जाएंगे। स्किन में जो भी ओपन पोर्स हो गए ना, उनको हील करती है, स्किन सॉफ्ट होती है। और अगर आप इनको अपने ओंठों में लगाते हैं ना तो ओंठ भी आपके गुलाबी होते हैं और ये बहुत सुरक्षित है, कोई भी हार्मफुल इसमें केमिकल नहीं है। होप करती हूँ ये टिप भी आपको बहुत ज़्यादा यूज़फुल लगी हो। अब चलते हैं अपनी अगली टिप के साथ, और ये टिप भी बहुत अमेजिंग सी है, बहुत बढ़िया रेमेडी है। जब आप इसका इस्तेमाल करते हैं ना तब आपको पता चलता है कि आपकी ढेर सारी प्रॉब्लम छू मंतर हो गई और आपको इतने फायदे मिलेंगे। चलिए मैं बताती हूँ इसके क्या-क्या फायदे हैं और कैसे हमको इसको इस्तेमाल करना है। देखिए, कई बार क्या होता है, जो महिलाएं किचन में काम करती हैं उनके नेल्स तो बहुत मजबूत होते हैं, कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती, लेकिन कई लोग किचन में नहीं काम करते, वर्किंग होते हैं, तो उनको नेल्स की टूटने की समस्या ज़्यादा होती है। और कई लोगों को क्या होता है, नेल्स बढ़ते नहीं, नेल्स में ग्रोथ नहीं होती, बीच से नेल्स फट जाते हैं, बहुत सूखे सूखे ड्राई होते हैं, तो उस टाइम पे आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने लहसुन की केवल एक कली ली है और इसको बीच से इस तरह से तोड़ लिया है जिससे कि ये जूसी हो जाएगी। लहसुन में भरपूर मात्रा में सेलेनियम पाया जाता है जो नाखून की ग्रोथ में मदद करता है, नाखून सूखते नहीं हैं, टूटते नहीं हैं, नाखून को मजबूत बनाता है। तो आपको इसको कैसे और कब इस्तेमाल करना है, केवल एक कली लहसुन को लें और उसको बीच से काट लें, चाकू वगैरह की हेल्प से या फिर हाथ से भी बहुत आसानी से टूट जाती है। बस आपको इस तरह से हाथ के नाखूनों में रगड़ना है। रोज़ दिन में एक बार अगर आप ये करते हैं तो आपको केवल छः से सात दिन के अंदर रिजल्ट दिखाई देने लग जाएंगे। नेल्स शाइनी हो जाएंगे, इनमें ग्रोथ बहुत अच्छी होगी। और कोई भी टिप मैं आपको हवा में नहीं बताती, ये सारी टिप बहुत ही ट्रस्टेड है, आजमाई हुई हैं। तो आप अगर इसका इस्तेमाल करते हैं तो इसके रिजल्ट सच में बहुत बढ़िया मिलने वाले हैं।
अगर आपको मेरी टिप अच्छी लगती है तो आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। अगर आप फेसबुक में देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर लें।
अब चलते हैं एक ऐसी टिप की तरफ जिसका आपको अभी तक इंतजार था। यहाँ पे मैंने ले लिया है नारियल तेल। आप शुद्ध नारियल तेल लें तो सबसे बढ़िया है। नारियल तेल में कुछ ऐसी चीज़ें पाई जाती हैं जो हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक हैं। नारियल तेल में एंटीऑक्सीडेंट, फैटी एसिड, साथ ही साथ विटामिन ई, विटामिन के जैसे तत्व पाए जाते हैं जो हमारी सेहत के लिए भी बहुत ज़्यादा फायदेमंद होते हैं। तो आज मैंने यहाँ पे एक टीस्पून नारियल तेल एक बाउल में निकाल लिया। अब हमको इसी के साथ ऐड करना है सोडा, मीठा सोडा जिसको हम खाने में इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पे मैंने केवल दो से तीन पिंच बेकिंग सोडा लिया है। बेकिंग सोडा से हमारे चेहरे के दाग धब्बे ठीक होते हैं, साथ ही साथ अगर एड़ियां फट गई हैं ना तो वो हील हो जाती हैं। अब हमने देखिए नारियल तेल के साथ बेकिंग सोडा डाला, दोनों चीज़ों को मिक्स कर दिया। अब हमको इसमें एक चीज़ और ऐड करना है। हमको यहाँ पे लेना है कोई भी वाइट कलर का पेस्ट, जिससे आप टूथपेस्ट करते हैं ना वही पेस्ट ले लें। तो यहाँ पे आधा टीस्पून ये पेस्ट निकाल लें।
एक टीस्पून हमने तेल डाला, तीन से चार पिंच या चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा और आधा टीस्पून वाइट कलर का पेस्ट। सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स करना है, इसमें बिल्कुल भी लम्स ना हो और ये सारी चीज़ें अलग अलग ना दिखाई दें। तो आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, केवल दो से तीन सेकेंड ही आप जैसे इस तरह मिक्स करेंगे ना तो ये सारी चीज़ें आपस में घुल मिल जाएंगी। ये देखिए एकदम परफेक्ट। अब हमको इसको कैसे इस्तेमाल करना है और कहाँ इस्तेमाल करना है। अब हमको अपने पैरों को बहुत अच्छे से वॉश कर लेना है और इसको हमको रात में सोते टाइम यूज़ करना है। तो किस लिए हम इसका इस्तेमाल कर रहे हैं, देखिए एड़ियाँ बहुत सारे लोगों की फट जाती हैं, पैरों में क्रैक्स आ जाते हैं, बहुत ज़्यादा पेन होता है और वो आसानी से ठीक नहीं होती हैं। तो आज मैंने जो ये रेमेडी बताई, अगर आप इसका केवल एक दिन इस्तेमाल करेंगे ना तो आपको रिजल्ट इंस्टेंट दिखाई देंगे। सबसे पहले अपने पैरों को बहुत अच्छे से गुनगुने पानी में नमक डाल के धो लें, उसके बाद इस तरह का ये लेप लगा लें। ये देखिए अच्छे से एड़ियों में लगा लें। कई लोगों की तो एड़ियाँ फटती हैं, पूरे पैर फट जाते हैं और अगर आप चलते ना तो बहुत ज़्यादा पेन होता है, कोई भी मेडिसिन असर नहीं करती। लेकिन अगर आप इस तरह लगा के और कोई भी सॉक्स पहन लेते, ये देखिए मैंने छोटा वाला सॉक्स लिया, आप जिस भी सॉक्स में कंफर्टेबल हैं आप वो सॉक्स यहाँ पे पहन लें। तो ये देखिए मैंने इस तरह से सॉक्स पहन लिया है। अब आपको ये सॉक्स पूरी रात पहन के रखना है और आपको नंगे पैर बिल्कुल भी नहीं रहना। जैसे ही आप ये लेप लगाएंगे तुरंत आपको सॉक्स पहनना है। तो ये तो हो गई फटी एड़ियों की टिप। साथ ही साथ बहुत सारे लोगों को जब बारिश के मौसम में वो नंगे पैर रहते हैं ना, तो पैरों की साइड भी जलन होती है और बिल्कुल स्किन रेड हो जाती है, स्किन फट जाती है और कुछ समझ में नहीं आता कि हम यहाँ पे क्या लगाएं। आपने देखा होगा कि बहुत सारी महिलाओं को ये प्रॉब्लम हो जाती है। तो आप ये सॉल्यूशन इस तरह से लगा लेना है, आपको उंगलियों के बीच में अच्छे से लगाना है। देखिए जैसे मैं लगा रही हूँ ना, बिल्कुल इसी तरह अच्छे से लगा लें, बिल्कुल गाढ़ा गाढ़ा। आपको एड़ी में तो लगाना ही है, साथ ही साथ अगर पैर की कोई भी प्रॉब्लम है, कहीं भी फंगल इन्फेक्शन है तो आप इसको आराम से लगा लें और बस फिर उसके बाद आपको ये सॉक्स पहन लेना है। पूरी रात जब आप इस सॉक्स को पहन के सोएंगे, आप सुबह देखेंगे ना कि आपके पैरों में बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा। और लगातार अगर आपने इसको तीन से चार दिन तक इस्तेमाल कर लिया तो ये सारी प्रॉब्लम छू मंतर हो जाएगी। तो बहुत अमेजिंग सी सारी टिप थी और बहुत यूज़फुल थी। उम्मीद करती हूँ आपको पूरा वीडियो बहुत अच्छे समझ में आया होगा और यूज़फुल लगा होगा। तो आज के लिए आपकी पूनम विदा लेती है, आपसे फिर मिलेगी एक नए वीडियो के साथ। तब तक take care and bye bye.